हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं worksheet number 70। Worksheet number 70 Hindi का Worksheet है और ये Worksheet है क्लास नाइन्थ का। Worksheet है 21 December 2020 का। तो बच्चों, आज का जो हमारा Worksheet है वह क्या है? वह पुनरावृत्ति कार्यपत्रक है, जिसमें हमें एक गद्यांश दिया हुआ है। उस गद्यांश को पढ़ करके हमें प्रश्नों के उत्तर देना है। तो चलिए बच्चों, गद्यांश को पढ़ते हैं। तिब्बत की राजधानी ल्हासा की यात्रा पर निकले इस पाठ के लेखक राहुल सांकृत्यायन अपनी यात्रा के आखिरी पड़ाव में आगे बताते हैं। तो बच्चों, आज जो हमारा गद्यांश है वह तिब्बत की राजधानी ल्हासा पर लिखा गया है और यह लिखा है राहुल सांकृत्यायन जी ने। राहुल सांकृत्यायन जी की यह यात्रा वृतांत है। इनकी यात्रा वृतांत का नाम है ल्हासा की ओर। ल्हासा क्या है? तिब्बत की राजधानी। और यात्रा वृतांत क्या होता है? तो बच्चों, उन्होंने उस स्थान के भौगोलिक स्थिति, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक परिवेश का सजीव चित्रण किया था। तो आज हम उसी के बारे में जानेंगे। तिब्बत की ज़मीन बहुत अधिक छोटे बड़े जागीरदारों में बंटी हैं। इन जागीरों का बहुत ज़्यादा हिस्सा मठों के हाथ में है। अपनी अपनी जागीर के हर एक जागीरदार कुछ खेती खुद भी कराता है, जिसके लिए मजदूर बेगार में उन्हें मिल जाते हैं। खेती का इंतजाम देखने के लिए वहाँ कोई भिक्षु भेजा जाता है, जो जागीर के आदमियों के लिए राजा से कम नहीं होता है। सेकर की खेती के मुखिया भिक्षु नमसे बड़े भद्र पुरुष थे। वह बहुत प्रेम से मिले। हालांकि उस वक्त मेरा वेश ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए। यहाँ एक अच्छा मंदिर था जिसमें कंजूर बुद्ध वचन अनुवाद की हस्तलिखित 103 पोथियाँ रखी हुई थी। मेरा आसन भी वहीं लगा। वह बड़े मोटे कागज पर अच्छे अक्षरों में लिखी हुई थी। एक एक पोथी पंद्रह पंद्रह सेर से कम नहीं रही होगी। सुमति ने फिर आसपास अपने यजमानों के पास जाने के बारे में पूछा। मैं अब पुस्तकों के भीतर था, इसीलिए मैंने उन्हें जाने के लिए कह दिया।
दूसरे दिन वह गए। मैंने समझा था दो तीन दिन लगेंगे, लेकिन वह उसी दिन दोपहर बाद चले आए। तिंडरी गांव वहां से बहुत दूर नहीं था। हमने अपना अपना सामान पीठ पर उठाया और भिक्षु नमसे से विदाई लेकर चल पड़े। अब देखिए बच्चों, राहुल सांकृत्यायन जी अपनी यात्रा के दौरान तिब्बत के बारे में बताया है कि तिब्बत की राजधानी ल्हासा, जहाँ की उन्होंने यात्रा की, वहाँ उन्होंने क्या देखा? छोटे बड़े जो ज़मीन के टुकड़े थे उसके मालिक को क्या कहा जाता था? जागीरदार। जागीरदार ही ज़मीनों के टुकड़े के मालिक होते थे। इन जागीरों का बहुत ज़्यादा हिस्सा जो था वह किसमें, किसके हाथ में था? तो वह मठों के हाथ में था। अब देखिए बच्चों, जो जागीरदार थे वह खुद भी खेती करते थे और कुछ जगह तो ऐसा भी था जहाँ वह खेती नहीं करते थे तो क्या करते थे? मजदूर लगा दिया करते थे। और मजदूर अच्छे से काम कर रहे हैं या नहीं, इसके लिए वो वहाँ भिक्षु भेज दिया करते थे। भिक्षु क्या करता था? वह उनके खेत का इंतजाम देखता था। यानी वह एक राजा की तरह होता है। किसके लिए? वहाँ काम करने वाले मजदूरों के लिए। अब जब राहुल सांकृत्यायन वहाँ पहुँचे तो उन्होंने किससे, तो वो किससे मिले? वो मिले भिक्षु नमसे से। भिक्षु नमसे जो थे वह बहुत ही भद्र पुरुष थे। भद्र पुरुष कहने का अर्थ है बहुत ही विनम्र पुरुष। अब देखिए, नमसे राहुल सांकृत्यायन जी से बहुत ही प्यार से मिले। उस समय राहुल सांकृत्यायन जी भी किस वेश में थे? एक भिक्षु के वेश में ही थे, क्योंकि उस समय उनके लिए एक सभ्य पुरुष के रूप में यात्रा करना असंभव था। इसीलिए राहुल सांकृत्यायन ने अपना वेश भिक्षु की तरह बनाया और उन्होंने ल्हासा की यात्रा की। जब राहुल सांकृत्यायन वहां गए तो वो कहाँ ठहरे थे? एक मंदिर में ठहरे थे, जहां उन्हें क्या मिला? कंजूर। कंजूर यानी भगवान बुद्ध के वचन थे, यानी उनके द्वारा कही गई बातें जो लिखी हुई थी 103 पोथियों में, हाथों से लिखा हुआ था। हस्तलिखित कहने का मतलब है हाथों से लिखा होना। अब हमारे लेखक इन पोथियों को पढ़ने में व्यस्त हो गए। उनके साथ उनके एक मित्र भी गए थे जिनका नाम था सुमति। सुमति और राहुल सांकृत्यायन दोनों साथ में गए थे। सुमति ने उनसे पूछा कि क्या आप यजमानों से मिलने चलेंगे? लेकिन राहुल सांकृत्यायन पुस्तकों को पढ़ने में इतना व्यस्त थे कि वह अपना समय इधर-उधर जाने में व्यतीत नहीं करना चाहते थे।
इसीलिए वह पुस्तकें पढ़ते रहे और सुमति यजमानों से मिलकर के दोपहर में ही वापस आ गए। फिर दोनों कहाँ गए? तिंडरी गांव, जो वहाँ से कुछ ही दूरी पर था। चलिए अब देखते हैं इस गद्यांश से संबंधित प्रश्नों को। पहला प्रश्न हमारा है, जागीरों में खेती का इंतजाम देखने के लिए किसे भेजा जाता था? तो किसे भेजा जाता था बच्चों? भिक्षु को। भिक्षु क्या करते थे? जागीरों के इंतजाम को देखते थे। दूसरा प्रश्न हमारा है, सेकर की खेती के मुख्य भिक्षु का नाम क्या था? तो कौन थे? नमसे। यहाँ पे आप उनका नाम लिखेंगे, वो नमसे थे। तीसरा प्रश्न हमारा है, कंजूर किसे कहते हैं? तो अभी हमने पढ़ा था कंजूर किसे कहते हैं, तो आप यहाँ पे लिखेंगे कंजूर बुद्ध वचन को कहते हैं, यानी भगवान बुद्ध के द्वारा जो वचन कहे गए थे उन्हें हम कंजूर कहते हैं। बुद्ध वचन को कंजूर कहते हैं, ये इसका उत्तर होगा। चौथा प्रश्न हमारा है, लेखक ने इस बार सुमति को अपने यजमानों के पास जाने के लिए क्यों कह दिया? क्यों कहा था बच्चों? क्योंकि लेखक जो थे वह पोथियों को पढ़ रहे थे जो भगवान बुद्ध द्वारा कहे गए थे। तो बच्चों इसका उत्तर हो जाएगा, लेखक ने इस बार सुमति को अपने यजमानों के पास जाने के लिए इसलिए कहा क्योंकि वह पुस्तकों को पढ़ रहे थे। किन पुस्तकों को पढ़ रहे थे? तो उन पुस्तकों को पढ़ रहे थे जिसमें भगवान बुद्ध के वचन संग्रहित थे। तो ये हो जाएगा प्रश्न संख्या चार का उत्तर। पांचवा प्रश्न हमारा है, हालांकि उस वक्त मेरा वेश ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए। उक्त वचन के अनुसार हमारे आचार व्यवहार के तरीके वेशभूषा के आधार पर तय होते हैं। आपकी समझ से यह उचित है अथवा अनुचित, अपने विचार लिखिए। अब यहाँ देखिए बच्चों, हमारे लेखक का वेश कैसा था? तो हमारे लेखक जो थे वह भिक्षु के वेश में थे, इसीलिए वो यहाँ कह रहे हैं कि उस वक्त मेरा वेश ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए। तो ये जो कथन है इसमें बताया गया है कि वेशभूषा के आधार पर क्या हमें किसी के साथ अच्छा या बुरा व्यवहार करना चाहिए? तो बच्चों नहीं, वेशभूषा के आधार पर यह तय नहीं करना चाहिए कि हमें किसके साथ कैसा व्यवहार करना है।
तो बच्चों, ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं अगले Worksheet में। Worksheet आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य सूचित करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले Worksheet में। आप सबका धन्यवाद।